Aamir Khan, जिन्हें बॉलीवुड इंडस्ट्री में मिस्टर परफेक्शनिस्ट के नाम से जाना जाता है, जो अपनी फिल्मों को दो या तीन साल में बनाते हैं इतनी बारीकी से, जब वो फिल्में आती हैं बॉक्स ऑफिस पे धमाका ही मचा देती हैं। लेकिन इनकी लास्ट फिल्म ठग ऑफ हिंदुस्तान इतनी अच्छी खासी नहीं रही, लेकिन कमाई के मामले में तो काफ़ी ठीक ठाक थी। अब बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में आमिर खान की आने वाली है कुछ और बड़ी फिल्में, और ये फिल्में कौन सी होगी उन सबको जानने के लिए तो आपको हर बार की तरह एक छोटा सा ही काम करना होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो यार कर दो प्रेस। आमिर खान की पहली फिल्म जो होने वाली है वो होने वाली है laalsinghchadda, जो कि कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करें अद्वैत चंदन, जिसके लीड रोल में आपको आमिर खान, करीना कपूर खान, साथ में नागा चैतन्य नजर आने वाले हैं। और आपको बता दें नागा चैतन्य इस फिल्म से ही बॉलीवुड इंडस्ट्री में करने वाले हैं डेब्यू। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा कॉमेडी से भरी होने वाली है, जिस फिल्म को बनाने में आमिर खान को करीबन ढाई से तीन साल लग चुके हैं। और इस फिल्म को जो पहले रिलीज़ किया जा रहा था वो चौदह अप्रैल को रिलीज़ किया जा रहा था, बट आप तो जानते हो के जी एफ आ गई चौदह अप्रैल को, जिस वजह से ये फिल्म पीछे हटा दी। जिस फिल्म को आमिर खान ने खुद प्रोड्यूस किया, साथ में उनकी एक्स वाइफ यानी कि किरण राव ने भी किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म को जो अब रिलीज़ किया जा रहा है वो अगस्त के महीने में ही रिलीज़ किया जा रहा है, दो हज़ार बाईस में ही दोस्तों। आमिर खान की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है mogul. mogul एक बायोग्राफिकल ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे सुभाष कपूर, जिसके लीड रोल में आपको आमिर खान नजर आने वाले हैं। और ये फिल्म होने वाली है पूरी की पूरी बायोग्राफी गुलशन कुमार की, जो कि टी सीरीज के ऑनर हैं। जी हाँ दोस्तों, उन्हीं की ये पूरी बायोग्राफी दिखाई जाने वाली, जिसमें आपको आमिर खान गुलशन कुमार का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे और दिखाया जाएगा उन्होंने कैसे टी सीरीज की स्थापना की, कैसे वो गाना गा के कहाँ से कहाँ पहुंचे, कैसे उन्होंने इस टी सीरीज को यहाँ तक पहुंचाया है दोस्तों, और क्या क्या हुआ उनकी लाइफ में उनके साथ, वो सारी चीजें इस फिल्म में दिखाई जाने वाली है। इस फिल्म को जो प्रोड्यूस कर रहे हैं गुलशन कुमार के बेटे यानी कि भूषण कुमार ही कर रहे हैं, यानी कि टी सीरीज के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जाएगा, जिसे रिलीज किया जाना था पहले दो हज़ार अठारह में, क्योंकि ये फिल्म पहले अक्षय कुमार के साथ भी अनाउंस होने वाली थी, लेकिन आमिर खान के साथ होगी। बट आमिर खान की laalsinghchadda जो अभी तक रिलीज नहीं हो पाई और कोरोना के चलते दो साल वैसे भी वो डिले हो चुकी है, जिस वजह से mogul भी अभी फ्लोर पर नहीं आ पाई। जैसे ही laalsinghchadda रिलीज होगी then उसके बाद ही mogul को फ्लोर पर आना है और दो हज़ार तेईस में रिलीज हो जाना है दोस्तों। तो भाई mogul का मुझे काफ़ी ज़्यादा इंतजार है, आपको है या नहीं कमेंट में बता दीजिएगा। आमिर की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है CAMPEONES का हिंदी रीमेक, जो कि हॉलीवुड की एक धमाकेदार फिल्म है, जिसने काफ़ी सारे अवार्ड जीते हैं इंटरनेशनल लेवल पे। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का हिंदी रीमेक लेकर आ रहे हैं आमिर खान, जिसके अंदर आपको आमिर खान के अपोजिट अनुष्का शर्मा भी दिखाई दे सकती हैं। और आपको बता दें इस फिल्म की कहानी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होने वाली है, जिसके अंदर दिखाया जाएगा बारह स्टूडेंट जो कि डिसेबल्ड हैं। जी हाँ दोस्तों, वो कैसे फुटबॉल सीखते हैं और एक ट्रॉफी जीत लाते हैं फुटबॉल से। जी हाँ दोस्तों, उन सबको कोच करने के लिए आमिर खान इसमें दिखाए जाने वाले, यानी कि एक धमाकेदार कोच के किरदार में फिर से नजर आएंगे दंगल के बाद। दंगल में अपनी बेटियों को कोच, और अब देने वाले हैं इन बारह स्टूडेंटों को कोचिंग, यानी कि जैसे ट्रेनिंग दंगल में दी ऐसी ही ट्रेनिंग कुछ इस प्रकार से इस फिल्म में देने वाले हैं। जिस फिल्म को डायरेक्ट करें R S Prasanna. R S Prasanna जो कि शुभ मंगल सावधान जैसी जबरदस्त फिल्म बना चुके हैं, वो इस फिल्म को डायरेक्शन दे रहे हैं। और आपको बता दें इस फिल्म को जो बनाया जाएगा वो सोनी पिक्चर के बैनर तले बनाया जाएगा दोस्तों।
अब बात करेंगे आमिर खान की आने वाली उन फिल्मों की जिनकी जल्द ही अनाउंसमेंट होने वाली है ऑफिशियली तरीके से। जी हाँ, पहली फिल्म होने वाली है एस एस राजामौली के साथ एक अनटाइटल्ड ड्रामा मूवी, और आपको आमिर खान तो दिखाई दिए होंगे एस एस राजामौली के साथ कई बार, जब से ट्रिपल आर का प्रमोशन, देन उसकी सक्सेस पार्टी और भी काफ़ी बार, और उन्होंने अपनी इस फिल्म पर डिस्कस किया है एस एस राजामौली के साथ। और एस एस राजामौली आपको तो पता है उनकी नेक्स्ट फिल्म होने वाली है महेश बाबू के साथ, देन उसके बाद आमिर खान की इस फिल्म पर वो करने वाले हैं पूरी तरीके से काम। और ये फिल्म 2024 में आएगी, 25 में आएगी, वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ ये फिल्म आने तो वाली है दोस्तों। नेक्स्ट फिल्म होने वाली है अंदाज अपना अपना टू, जो कि कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं डेविड धवन। और ये उन्नीस सौ चौरानवे में आई अंदाज अपना अपना, जिसके लीड रोल में आमिर और सलमान आपको दिखाई दिए थे। जिस फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने, उसी का सीक्वल होने वाला है। और आपको तो पता है इस फिल्म का जो सेट था वो करीबन दस साल पहले लगाया गया था और स्क्रिप्ट भी काफ़ी अच्छी खासी थी, बट इसकी स्क्रिप्ट एक हीरो एक्सेप्ट कर, वहीं दूसरा हीरो उसे रिजेक्ट कर देता है और दोनों का टाइम नहीं बन पाता, यानी कि दोनों के पास टाइम ही नहीं है। और ये दोनों टाइम अपना गंवाने के बाद भाई इंडस्ट्री को भी गंवा रहे हैं। जिस हिसाब से इंडस्ट्री हाथ से जा रही है और साउथ आ रही है, उस हिसाब से मुझे नहीं लगता कि ये फिल्म भी बन पाएगी। लेकिन हाँ, अगर इस फिल्म के लिए दोनों के पास टाइम है, दोनों को स्क्रिप्ट पसंद आती है, अगर इसे बनाते हैं वो दोनों, तो ये फिल्म आपको जल्द 2024 तक देखने को मिल जाएगी, जो बहुत बड़ा धमाका तो कर ही देगी दोस्तों। और आमिर खान की नेक्स्ट और लास्ट फिल्म होने वाली है mahabharat. जी हाँ दोस्तों, mahabharat के बारे में तो सभी जानते हैं कि ये फिल्म एस एस राजामौली का ड्रीम प्रोजेक्ट होने वाला है, जिसके लिए एस एस राजामौली दस साल पहले ही आमिर खान से बात कर चुके हैं इस करेक्टर के लिए, जिसमें आपको आमिर खान कृष्णा के रोल में नजर आने वाले हैं। और इसके लिए आमिर खान हाँ भी कर चुके हैं। उन्हें कब की ये स्क्रिप्ट पसंद आ गई, बट अब स्क्रिप्ट की जो राइटिंग है वो उनके पिता यानी कि एस एस राजामौली के पिता के वी विजेंद्र के हाथ में, जो अब भी चल रही है। और इस फिल्म के अंदर आपको बॉलीवुड के साथ साउथ के काफ़ी बड़े कलाकार नजर आएंगे, जैसे बॉलीवुड के ऋतिक रोशन, अर्जुन रामपाल, साथ में दीपिका पादुकोण। वहीं साउथ के आपको इसमें प्रभास दिखाई देने वाले हैं और साथ ही साथ रजनीकांत और मोहनलाल सर भी दिखाई देने वाले हैं और बहुत सारे कलाकार आपको इसमें दिखाई देंगे। और ये काफ़ी बड़े बजट की फिल्म होगी, करीबन हज़ार करोड़ से भी ऊपर की ये फिल्म होने वाली है। इसीलिए तो मैंने कहा ये एस एस राजामौली का ड्रीम प्रोजेक्ट है, क्योंकि चार सौ पाँच सौ करोड़ की तो एस एस राजामौली वैसे भी कर रहे हैं, जैसे कि ट्रिपल आर हाल फिलहाल में आई ही थी दोस्तों। तो आमिर खान की यही थी आने वाली छह फिल्में, इनमें से कौन सी फिल्म का आपको इंतजार है कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।